हेलो फ्रेंड्स, अगर आप भी अपनी इंग्लिश को इम्प्रूव करना चाहते हो और इंग्लिश अच्छे से बोलना चाहते हो तो बस इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना, आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। सो फ्रेंड्स, बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज की अपनी इस बेहतरीन वीडियो को। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर इससे बता रहा है कि बारिश के कारण बाढ़ आ गई है। अब इसे बोलने के कई तरीके हैं। सबसे आसान वर्ड्स में अगर हम इसे बोलें तो हम कहेंगे due to rain. Due to का मतलब होता है कारण। ड्यू टू रेन यानी बारिश के कारण there has been a flood. There has been a flood यानी बाढ़ आ गई है। Due to rain there has been a flood, बारिश के कारण बाढ़ आ गई है। ये बहुत ही आसान तरीका था। हम इसे लीड वर्ड का यूज़ करके भी यूज़ कर सकते हैं। हम इसे ऐसे कह सकते हैं कि the heavy rainfall has led to a flood. The heavy rainfall has led to a flood. इसका भी यहाँ पर मतलब ये कि जो हैवी रेनफॉल है यानी जो बहुत ज़्यादा बारिश है उससे क्या हुआ कि बाढ़ आ गई। The heavy rainfall has led to flood. लेकिन इससे भी आसान तरीका होगा, आप इसे सिंपली बोल सकते हो the rain has caused a flood. The rain has caused a flood. जो बारिश है वो कारण बनी, किस चीज़ का कारण बनी? फ्लड का, बाढ़ का। बारिश कारण बनी बाढ़ का, यानी बारिश की वजह से बाढ़ आई। The rain has caused a flood. तो यहाँ पर हमने देखा कि हम इसे कॉज वर्ड का यूज़ करके बना सकते हैं और लीड वर्ड का भी। लीड की second form led. The heavy rainfall has led to to a flood. या आप कहोगे the rain has caused a flood. कहने का कि मतलब है कि बारिश के कारण बाढ़ आ गई है। पिछले तीन दिनों से लगातार बारिश हो रही है। इंग्लिश में बोलेंगे it has been raining continuously for the past three days. It has been raining continuously for the past three days, यानी पिछले तीन दिनों से लगातार बारिश हो रही है। It has been raining continuously for the past three days. या आप ऐसे भी कह सकते हो कि there has been consistent rainfall for the last three days. There has been consistent rainfall for the last three days. इसका मतलब है कि पिछले तीन दिनों से ना लगातार बारिश हो रही है। भारी बारिश के कारण सड़कों पर जल भराव हो गया है। इस तरीके से हो जाता है ना कि जब बारिश बहुत होती है तो सड़कों पर पानी भर जाता है। तो इस इंग्लिश में हम इस तरीके से बोलेंगे, जैसे यहाँ पर ही कह रहा है कि हैवी रेन हैज़ कोज्ड। अब जो ज़्यादा बारिश है वो कारण बनी किस चीज़ का? Water logging on the road. जो रोड पे जो पानी जमा हो जाता है उसका कारण बनी भारी बारिश। कहने का मतलब है बहुत ज़्यादा बारिश से सड़कों पर पानी भर गया। Heavy rain has caused water logging on the road. अब आगे कह रहा है कि लगातार बारिश के चलते सड़कों पर पानी भर गया है। इस तरीके से भी कह सकते हैं कि the streets the streets are filled with water because of the ongoing rain. The streets are filled with water because of the ongoing rain, यानी लगातार बारिश के चलते सड़कों पर पानी भर गया है।
तुम्हें आज अपने ऑफिस जाने के प्लान को कैंसिल करना पड़ेगा। इसे ऑफिस जाना है बहुत ज़रूरी, तो इससे कह रहा है कि you need to cancel your plan to go to the office today. You need to cancel your plan to go to the office today, यानी तुम्हें आज अपने ऑफिस जाने के प्लान को कैंसिल करना पड़ेगा। You need to cancel your plan to go to the office today. या ऐसे भी कह सकते हैं कि you must cancel your office visit today. ये हमने बहुत शॉर्ट में बोल दिया इसे, you must cancel your office visit today, यानी जो आज जो तुम ऑफिस को विजिट करोगे उसे तुम्हें कैंसिल करना होगा। अब आगे कह रहा है कि क्योंकि ऐसी बारिश में तो बाहर जाने का मतलब ही नहीं बनता, क्योंकि इतनी तेज़ बारिश हो रही है, बा-, बाहर पानी भरा पड़ा है, बाढ़ आ गई है, तो कह रहा है कि क्योंकि ऐसी बारिश में तो बाहर जाने का मतलब ही नहीं बनता। इंग्लिश में हम कह सकते हैं because in such rain going outside doesn't make any sense. कह रहा है कि because in such rain going outside doesn't make sense, यानी ऐसी बारिश में बाहर जाने का सेंस ही नहीं बनता। Because in such rain going outside doesn't make sense. Metro, taxi और बस सभी सेवाएं बंद हैं। यहाँ पर ये बता रहा है कि there is no metro, taxi और bus service available. There is no metro, taxi और बस सर्विस अवेलेबल। इस तरीके से हम कहते हैं ना कि मेट्रो, टैक्सी और बस सभी सेवाएं बंद हैं। There is no metro, taxi और बस सर्विस अवेलेबल। या हम इसे थोड़ा अलग तरीके से कह सकते हैं कि the metro, taxi and buses are not running at the moment. The metro, taxi and buses are not running at the moment. इसका मतलब है कि मेट्रो बस सभी जो सेवाएं बंद हैं, कोई भी नहीं चल रही, ना मेट्रो चल रही, ना बस और ना ही टैक्सी। बाढ़ के कारण लगभग सभी सेवाएं बंद हैं, यानी जितनी भी सेवाएं हैं सब बंद हैं बाढ़ के कारण। Due to the floods almost all services are suspended. यहाँ पर हम सस्पेंडेड का यूज कर सकते हैं। Due to the floods almost all services are suspended. बाढ़ के कारण लगभग सभी सेवाएं बंद हैं। Due to the floods almost all services are suspended. या हम ऐसे भी कह सकते हैं कि nearly all services have been disrupted as a result of the flood. As a result of का यूज कर सकते हैं कि बाढ़ का जो रिजल्ट है, यानी बाढ़ के कारण ऐसा हो रहा है, बाढ़ के परिणाम स्वरूप ऐसा हो रहा है कि सभी सेवाएं बंद हैं। नियरली ऑल सर्विसेज, लगभग सभी सर्विसेज, सभी सेवाएं हैव बीन डिस्टर्बेड, डिस्टर्बेड हो गई हैं as a result of the flood, flood के कारण। कुछ नहीं कहा जा सकता कि कब जाकर हालात पहले जैसे होंगे। इंग्लिश में बोलेंगे no one can predict when things will go back to normal. No one can predict, यानी कोई प्रिडिक्ट नहीं कर सकता, कोई अंदाजा नहीं लगा सकता when things will go back to normal, कि चीज़ें नॉर्मल कब होंगी, पहले जैसा हालात कब होंगे, कोई नहीं कह सकता। No one can predict when things will go back to normal.
आगे कह रहा है कि इट्स इम्पॉसिबल टू से, इसी, इसी बात को कहने का दूसरा तरीका है it's impossible to say when things will return to how they were before. It's impossible to say when things will return to how they were before, यानी कुछ नहीं कहा जा सकता, ये नामुमकिन है ऐसा कहना कि कब जाकर हालात पहले जैसे होंगे, ये कहना नामुमकिन है फिलहाल। It's impossible to say when things will return to how they were before.
So friends, यहाँ पर ये अपनी इसे कहानी बता रहा है, कह रहा है कि 9 साल की उम्र में मेरा एक्सीडेंट हुआ था। इसे हम इंग्लिश में इस तरीके से बोलेंगे, आई हैड एन एक्सीडेंट, यानी मेरा एक्सीडेंट हुआ था। I had an accident when I was 9 years old, जब मैं 9 साल का था। I had an accident when I was 9 years old, यानी 9 साल की उम्र में मेरा एक्सीडेंट हुआ था। उस एक्सीडेंट में मेरा दाहिना पैर घायल हो गया था। इस इंग्लिश में बोलेंगे my right leg was injured in that accident. My right leg was injured in that accident, यानी उस एक्सीडेंट में मेरा दाहिना पैर घायल हो गया था। My right leg was injured in that accident. डॉक्टरों ने कहा था मैं बिना किसी सहारे के कभी चल नहीं पाऊंगा। यहाँ पर ये बता रहा है कि the doctor said I would never be able to walk again without some support. तो बता रहा है कि द डॉक्टर सेड, यानी डॉक्टरों ने कहा था I would never be able to walk again, मैं दोबारा कभी नहीं चल पाऊंगा विदाउट सम सपोर्ट, बिना किसी सपोर्ट के यानी सहारे के। मुझे भी लगने लगा था कि मैं दोबारा कभी नहीं चल पाऊंगा। तो आगे बता रहा है कि आई बिगेन टू बिलीव, यानी मुझे भी ऐसा बिलीव होने लगा था, ऐसा लगने लगा था, I began to believe that कि I would never be able to walk again, यानी कि मैं दोबारा कभी नहीं चल पाऊंगा, मुझे भी ऐसा लगने लगा था। I began to believe that I would never be able to walk again, यानी मुझे भी ऐसा लगने लगा था कि मैं दोबारा कभी नहीं चल पाऊंगा। लेकिन 2 महीने के अंदर मैं पूरी तरह से ठीक हो गया था। यहाँ पर बता रहा है कि but within 2 months I recovered completely. But within 2 months I recovered completely, यानी लेकिन 2 महीने के अंदर मैं पूरी तरह से ठीक हो गया था। But within 2 months I recovered completely. मेरा ठीक होना किसी चमत्कार से कम नहीं था। इस तरीके से हम बोलते हैं ना, यहाँ पर बता रहा है कि मेरा ठीक होना किसी चमत्कार से कम नहीं था। इस इंग्लिश में बोलेंगे my recovery was nothing short of a miracle. My recovery was nothing short of a miracle, यानी मेरा ठीक होना किसी चमत्कार से कम नहीं था। My recovery was nothing short of a miracle.